जनाब बदले बदले नजर आ रहे हैं, कुछ बात है क्या? ये बात आपने सुनी होगी, लेकिन चुनावी साल में ये बात सटीक बैठती है प्रदेश के राजनेताओं पे। पिछले कुछ दिनों से लगातार हम देख रहे हैं कि rajasthan की राजनीति को लेकर rahulgandhi काफी सक्रिय नजर आ रहे हैं। पिछले कुछ दिनों से वह लगातार rajasthan का दौरा भी कर रहे हैं। लेकिन बीते दिन जब rahulgandhi rajasthan के दौरे पर आए और जयपुर में एक सभा का आयोजन किया गया तो मंच पर वो तस्वीर नजर आई जिसका पूरा प्रदेश पिछले 3.5 साल से इंतजार कर रहा था। जून 2020 का वो दिन सबको याद होगा, क्योंकि उस दिन sachinpilot ने एक बगावत शुरू की थी और इस बगावत के विरोध में खड़े हुए राजनेताओं ने sachinpilot को इतना भला बुरा कहा था कि पूरी देश और प्रदेश की जनता के कान सुन्न पड़ गए थे। लेकिन बीते दिन जब rahulgandhi मंच पर बैठे थे तो उस समय rahulgandhi के पास में kcvenugopal, kcvenugopal के पास में पीसीसी चीफ govindsinghdotasara और govindsinghdotasara के बिल्कुल पास में बैठे थे sachinpilot. जी हां, मंच पर कुछ ऐसा देखने को मिला जो अभी तक देखने को नहीं मिला था। एक video आपको दिखा रहे हैं जिसमें किस तरीके से sachinpilot और govindsinghdotasara हंसी ठिठोले करते हुए नजर आ रहे हैं। आपने ये video देखा कि पीसीसी चीफ govindsinghdotasara जब rahulgandhi से बात कर रहे हैं तो इस दौरान sachinpilot भी कुछ बोलना चाह रहे थे, लेकिन पीसीसी चीफ लगातार sachinpilot के कंधे पर हाथ रखते हुए नजर आए। तो दूसरी तरफ जब sachinpilot फिर से कुछ बोलना चाह रहे थे तो govindsinghdotasara मजाकिया लहजे से sachinpilot से कुछ कहते हैं, जिसके बाद sachinpilot की भी हंसी छूट गई। ये बात हम 23 सितंबर 2023 की कर रहे हैं, लेकिन जब जून 2020 के अंदर हम जाते हैं तो तस्वीरें नजर आती हैं कि पार्टी को तोड़ने वाला गद्दार, निकम्मा, नाकारा। जी हां, ये वही शब्द हैं जो sachinpilot के लिए हर congress का नेता बोल रहा था। और जब sachinpilot से पीसीसी चीफ का पद छीनते हुए govindsinghdotasara को ये जिम्मेदारी दी गई थी, उस समय भी गोविंद सिंह डोटासरा के मुंह से sachinpilot के लिए जो फूल बरसे थे वो पूरे प्रदेश की जनता को पता है। ऐसे में rahulgandhi की मौजूदगी में भरे मंच पर govindsinghdotasara और sachinpilot की जो हंसी ठिठोली है, इसका क्या मतलब निकाला जाए? क्योंकि बीते दिन जब sachinpilot मंच से संबोधित कर रहे थे तो मंच पर बैठे हुए हर व्यक्ति का नाम लिया था, लेकिन जब प्रदेश के मुखिया यानी कि मुख्यमंत्री ashokgehlot की बारी आई तो उन्होंने सिर्फ अपना संबोधन मुख्यमंत्री तक ही सीमित रखा, उनका नाम भी लेने से परहेज किया। ऐसे में पिछले दिनों से लगातार pratapsinghkhachariyawas से से sachinpilot की बढ़ती हुई नजदीकियां और अब govindsinghdotasara के साथ भरे मंच पर हंसी ठिठोले एक बार फिर से rajasthan की राजनीति को एक अलग ही रंग देते हुए नजर आ रहे हैं। तो ऐसा जो मैंने शुरुआत में कहा था कि जनाब बदले बदले नजर आ रहे हैं, तो ये चुनावी साल है, चुनावों में महज 3 से 4 महीने का समय बचा है, तो अभी कितने जनाब और बदलते हैं ये देखना बाकी है। आप देख रहे हैं the Nagari news, मैं हूं ललित वर्मा।